आज हम लोग やना ये रिजल्ट वाले में समलोगों के दिमांड के साथ था कि इमेघ आट करें लेकिने इमेज आट करने का कई तरीका होता है ने एक depends में हम लोग आगे दो चीजिए नहीं सिखेंगे एक होता है अपलोड ठींग्स के बारे में यह अपल रधाल को यह अप्लोड टेंग्स यह दो चीजों कर सकते हैं हम लोग अपने डेटा को स्टोर करने के लिए ख्लाउट पे लेकिन अगर आपको लोकल स्टोर करना है तो अभी हम सिखाते हैं इंसर्ट फॉर्म के केस में हम लोगों को फॉर्म में इमेज अप्लोडिंग बताना है तो सबसे पहले तो हम लोग अपना मॉडल मोडिफाइ करेंगे क्योंकि मॉडल में ऐसा कोई कॉलन ने जहाँ इमेज स्टोर होगा कोई भी नया चेंज़ेज लाने में मॉडल को ऐसी करिएगा कि स्टेप लिजेगा कुछ इस तरीके का अगर आपको जैसे इमेज डालना है तो उसका नम डीप रहते होतना चलेगा और ताइप जो होगा वो स्टिंग होगा क्योंकि नाम इस्टोर होता है उसका और चुके रिक्वाइड है इसनिए रिक्वाइड फ्रू लगा रहता है नहीं छोड़ो रिक्वाइड आपको क्या करना पड़ेगा एक बार कम से कम इसको डिलिट मानना पड़ेगा तो डिलिट कीवर्ट रहेगा जो के मंगूस.model डाट मॉडल्स को अपना डिलिट मार दी जागा कैसे डिलिट मानना है यह लाइन देखी जाओ आपका पुराना इस्कीमा डिलिट होना Logical Independence जो हम लोग पढ़ते हैं जासातर 15 Quartz Rules परते उसमें जोग यह लोडिट करेंगें तो फिसीट को만 डिलिट कुछीज़ नहीं मिलेगा या उसके बदलाव नहीं होने बाले यह लाइन अप्लिक दीजेगा, create होने से पहले, और अपना project को जिस page पे भी आप model पॉल्ट के बस एक बाद refresh कर दीजे, इस निया प्रिफ्रेश कर दीजे, यह मत दिखें के जिलेट होगा, हो गया होगा, अब बस इसको comment कर दीजे, आप complete का process हो गया, अब जब दुबारा run क करेंगी हैं, दुबारा page load होगा, तो यह वाला section काम नहीं करेंगा, वह वाला section काम करेंगा, जिसे नया create हो जाएगा, तो जो DP नया model है, वो add हो जाएगा, वो schema में add हो जाएगा, तो अब आप free हैं इसके लिए, लेकि एक पर क्या करना आपको लगाना है, page को load करना है, उस page को load करना, जिसमें कम से कम module import होना चाहिए, तभी तो रन करेंगा, तो रन करेंगा, तो delete हो जाएगा, delete होने के बाद वो आप उसको comment कर दीजिए, जिसके बाद वो दोबारा फिर delete ना हो जाए, तो फिर इसके बाद आपना जो नया add किये है, column, वो आपको उस schema में मिलेगा एक टकनीक है, जिसका इस्तवाल आप कर सकते हैं, उसके बाद आपको अपने image insert, sorry, insert के page में आना है, और यहाँ form में एक ठोप, photo डाल देंक लिए जगा बना लेगा, तो simply क्या करना है, यहाँ पर label में लिक देजिए, यह तीन जगा चेंज कर रहते हैं, DP, इंप्ट तो अब हमारे पास से इसका action, server action, जहाँ data जाता है, उसके लिए आप पूरा त्यार है कि आपका data गया है, आपको कहा मिलेगा, यह utility में actions, और यहाँ पर आपके पास data आया है, आया है तो आपको यहाँ पर use करना, उसको, कैसे use करना दिखाते हैं, यह सब मत दिखिएगा, अब आपको क्या करना, अपना image निकालना है, तो आपको image निकालने के लिए, एक variable बना लेना है, इसके बाद आप क्या करेंगे, इस image का byte में convert करेंगे, तो normally हम एक variable बनाएंगे, bytes, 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 bytes और उसके बाद लिखेंगे, यहां पर await asynchronous चलेगा यहां पर, और लिखेंगे, यहां पर dp, sorry, image variable करना, उसको binary में convert करने के लिखना होगा, array buffer, array buffer, ऐसे function डालना होगा, ठीक है, array buffer, तो जो image आ रहा है, वो image byte में convert होके, इसमें store होगा, ठीक है, इसके बाद हमको byte में data जो लिए जाएगा, तो पाद क्या ह होगा, यानि कहां store होगा, तो आपको join function चाहिए, इसका j small नहीं, capital होगा, ध्यान रहे, join function import करना होगा, तो उपर आपको import कर लेना है join function को, कैसे import करेंगे, दिखिए, import, ऐसे hint आया था मेरे पास, लेकिन path से, ठीक है, तो यह by default install है आपको, path आपको install करने की ज़रूद नही तो join आपको निकाल लेना है, join यहाँ पे, दो path को join करने का काम करेगा, मतलब दो string को join करेगा, ऐसे URL path, तो हम लोग बताना है कौन सा folder में, तो कहां कि मेरा project का main folder, root folder है, उसमें public नाम का folder है, इमेज नहीं रहेगा, public वाले folder में, public app से बाहर जो public है, बना हुआ है, उसके नाम क्या होगा, तो basically image.name, यह image data जो आ रहा है, photo file आ रहा है, उसमें से नाम निकालना है, image.name, यह मेरा path बन गया, अब इस path में इसको write करना है, write मतलब फाइल को upload करना है, यानि उसमें copy करना है, उसमें copy करना है, जिसको हम लोग करते हैं, वहाँ पे move uploaded file से, यहाँ पे करें जानी file system, file system promise, promise लगाएंगे, तभी await इस्तमाद होगा, देखिए उपर में, fs promises, तो आपको इसका file का नम क्या है, function का नम है, write file, आपको इसमें path बताना है, और कुछ नहीं, देखिए, write file, छोटी bracket, और file को write करने के लिए आपको यहाँ पे लिखना पड़ेगा, path क्या है, और वो जो आपका buffer data, यहनि, byte, जो buffer, sorry, sorry, एक buffer data बनाना पड़ेगा, यह तो मैं छोट दिए, तो मैं यहाँ पर करूँगा, let buffer, buffer data, ताकि upload होने में दिखना हो, यह buffer भी import होगा, कहां से import करना है, यह सुन लिजिए, इसको utility से import, नहीं, utility से import में नहीं करना, actually मैं buffer को import नहीं होता है, ठीक है, buffer, dot, और उसके बाद आपको लिखना, from, कहां से, वो byte का variable, यह जो buffer variable है, यह यहाँ पर आपको पास कर देना है, राइट, चलिए, एक मोटे-मोटे तार पर एक बाद रिव्यू ले लेते है, image जो आ रहा है, वो form data से उठा लिया, आपके पास इसमें क्या ह करेंगे, इस तरीके से, फिर buffer from bytes करेंगे, और buffer variable बना लेगे, उसके बाद आपको part decide करना, कहां डालना है, catch में पहला बताना है, folder का नाम, फिर उसके अंदर क्या folder होगा, और उसके अंदर में नाम क्या हो, यह तीनों को join करके URL बना देगा path, इसलिए function का नाम क्या है, join, ठ कि किसको upload करना हो यह, दोनों pass करेंगे, यह promise से पास होगा, यह यह अवेट लगेंगा, होगया यह आपर काम करना, यह जो 4-5 line लिखा मैंने यह है, image का work, मैं सबको ऐसे enter कर गए हूँ, एक जगा कर देता हूँ, और उपर में comment लिख देता हूँ, image work, ठीक है, अब चुके data हम लोग अपलोड भी करना है, तो इस ध्यान अतना है, तो हम यह अप लिखेंगे, image, sorry, dp, column का नाम dp, और image.name, हमको तो data उसने सिर्फ नाम ने बैठना, image.name, image का नाम चला जाएगा, dp में add हो गिया, और यह create करने का नया model, नया data, नया document, upload हो जाएगा, और अब हम लोग calling के time में इसका अस्तमाल करेंगे, पहले देख लेते हैं, upload होता है कि निए, तो आ जाते हैं, यहाँ पर form, देखेंगे, यहाँ पर dp नब का एक section आया है, बट काफी छोटा है, इसकी वज़जा यह है, कि हम लोगों ने इसमे column भी decide कर दिया हो, देखो, यह जो dp है, इसको अलग बाहर section में निकाल देगे, इसके बाहर, यहाँ निकाल देगे, तो इससे क्या होगा, यह अपना अलग जगा लेगा, लगा लिए, तो हम लोग यहाँ पर शुरू करते हैं, यह सादिक लिखा, यह यहाँ पर रामू लिखा, और यहाँ पर नहीं पता, यहाँ पर data ड अप्लोड करते हैं, यह ठीक है, अप्लोड करते हैं, नाम देख लो, object-oriented1.png, create कर नहीं कुछ करते हैं, हमको यह को रहा है कि जो फाइल आप बोल रहें, वहाँ तो फाइल बना ही नहीं है, यानि आपका पब्लिक फोल्डर तो है, लेकि यह नाम नहीं है, तो यह बनाना पड़ेगा, इगाला का पहरा में उनको मांक्सा है, चेक किजिए, अप्लोड हुआ यहाँ पर, इंसेट हुआ, अपने डेटावसें जाके चेक करो, उसका पर देखो, फोल्डर में फाइल आया कि नहीं है, आ गया, इसके बाद आपको यह चेक करो, कि मंगो डीवी में ना मंगो डीफी कंपस, connect करते हैं, और हम को अपने RMS में जाना है, स्चुजन में जाना है, आक्री ना मैंदा ना निचे, लेखो effekt ना नाव का कॉलम और इसमें data, जो रेस देखो एक नहीं कॉलम हैड हो गया बिसिकली यहां पर काम हो गए हकता है और हम लोग आप करेंगे का करेंगे वियू मार्स है यहां पे जगा बनाए थे रखा दिये हैं हम लोग यहां कंदर पेजिए वहें हिए ऐसे जगा बन जाए एक प्रसंट अपर इस जगहा बार जाटा गजाए एक पर्सनल इप्रमिशन देखिए यहां पर चोड़ा सा बॉक्स बनके यदश है आगया जाए इस जगा फोर्टो क तो हम लोग पहला वाला ही कॉलम में यानि फॉस्स कॉलम में एक टीडी बना लेंगे और इसका कॉल खुड़ास नेम, बॉर्डर, पेडिग्ज, और इसमें यहां पर लिखना होगा आपको रोस्पैन, रोस्पैन क्योंकि दो रोस्पैन क्योंकि तीन रों में एक साथ एक सो और हाइट में डाल दिए लगबग लगबग असी जो आप लगा सकते एस रसी आप चाहिए और एस रसी में आपको क्या डालना है डाटा डाट बुलिए ना डीपी लेकिन ऐसे पाथ तो कप्लिट होगा निवा तो सिब नाम है तो आपको यहां पर बैक्तिक यूज कर लेना है स्मार्ट तरीका डालर कर ली बैकिन इसको चिपका देना है यह वेरेबल इसमें आगे और इसके आगे आपको देख देना है पब्लिक लिखने की जोती है तो यहां पर सीदा स्टुडेंट अंडर्सकोर डीपी स्लैस हो गया आपको आप अब आट पुट देखना इमेज अपलोडिंग कम्प्लिट इसका विथ हारा हाइथ हम तोरह बढ़ाते हैं खुशी बहुत है हमको इस बात का इसके हम बढ़ाते हैं खुशी खुशी में हो जाए तो कम्प्लीट कर लिया हम लोगों नहीं यहां पर वो चीज नॉर्मली यह ऐसे है इसके हम इसका चाहिए कि अगर हाइट विट नहीं डाल दें तब क्या करेंगे तो इसके बाद स्टाइलिंग कर सकते हैं विथ एक करली प्रेकेट जावाश्किप का है एक करली प्रेकेट उसके रियक इसका है अबजेक्ट का है जोके जैसान में आपजेक्ट में ही पास होता है आपका स्टी एसस तो यहां पर लेक्देते हैं है अंग है हनुए फैसे जब्साइब आए यह दिक्कत आएगा क्या आया दिक्कत विथ हाइट चाहिए इसको एक उप्साइब्सक्टि इसको इसपए तो कामें नहीं काम पे जाए यह औग तर ब्लांक छोर देतें का दिक्टव लिगने को जिसे हुआ है एक मेंड़ एक साथ था फिल या दस तोड़ी कमजोर होने लगी आज को अब क्या होता है देखें हमको नहीं चाहिए फिल इसने बुलना हमको है फिल चाहिए फिल बैसिकली आप उपर वादा लाप कर जाता है तो नॉर्मनी काम करता है हम इसको यहां पर थोड़ा सा विथी को बढ़ा देंगे हम उतना चलेगा ऑप्टिमाइज है खेंच फोलो तो हमारा इमेज आ रहा है हम इसमें खुछ है इसे आदा हमको फिल चाहिए तो बिसिकली यहां पर हमारा इमेज कंप्लीट होता है और जिसमें इमेज नहीं है वह आपको ऐसा वल्ला गंदा साथ दिखाए तो उसके जगा पर आप इफैस कर सकते हैं अगर इमेज एवेलेबल नहीं है तो आपको क्या कर नहीं है तो बिलांग डिकाना है तो यहां पर इमेज का युर्ल है वह तुम डाल दो सब्सक्राइब बाहर का अगर आप कोई इमेज यॉरल ला रहे हो तो इसको पताना पड़ता है या इसको इलाओ कर दो फर्मिशन लेना पड़ता है बड़ा जिस्प्रीन नहीं जाए तो यहां पर पिक्सम अगर यूस करते हो पिक्सम दॉट फोटोज स्क्राइस चार सो दो सो थीन सो है जाए जाए इसके अपने लखने हैं यह कंपाइलेशन एलर क्या या रहा है और दोनों एक ही कर्ली ब्रैकेट में हो गए इसको सब्रेट सब्रेट कर दें जाए यह नहीं तो तुम नहीं तो कोई और सब्सक्राइब अब कुन सब्सक्राइब कर देखा जाता है देखो क्या बता रहा है अगर आप इसको करेंगे तभी हम एक्सेश करने देएं कहां नेक्स.config.js परना है कैसे करना है यहां पर एक यूरल दिया है जहां जाकर पर सकते हैं कैसे करना है आपको जाना है next.config.js में वहां जाकर यह डाल देखिए कैसे डालना है नेक्स.config में आना है यहां पर यह वाला करनी ब्रैकेट यह उलो जगा खाली है एंटर मारना है और यहां दिखना है इसकी को डालना है ठीक है यह डाल देगी जब तक आप ऐसा नहीं करेंगे आपको अलाओड नहीं होगा बाहर का इमेज इस्तमाल करना इतना सा काम आपको करना पूरे हो ठीक है अब आप वापस से रन कीजिए प्रोजेक्ट को क्योंकि रन बंद हो गया था और मुझे नहीं देखता है कि आपको एरर आना चाहिए रिफ्रेश करते हैं पोर्ट और पाथ बताने कीज़ों नहीं है खली पोल्टोकॉल और वो हमको यह देख लेना है खली क्या मैं से डीप ऐसी उसके थे हां एक यूसके बस रिलोड होने का वेट करते हैं और काम खदम इमेज अब्लो नहीं यूस कर सकते हैं तब तक के लिए बाई